Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही अमेजिंग रेमेडी के बारे में बताने वाली हूँ, किस तरह से आप अपनी स्किन को गर्मियों के मौसम में भी गुलाब की तरह पा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये नुस्खा बहुत ही कारगर है जिसे मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। आपके चेहरे की डलनेस, आपके चेहरे पर जो डार्क स्पॉट हो जाते हैं और आपके चेहरे पर जो झाइयाँ हो जाते हैं, उन सब के लिए ये एक रामबाण नुस्खा है। एक ही बार में वो सब ख़त्म करके आपकी स्किन को बिल्कुल ग्लोइंग बनेगा। इसके रिजल्ट से आप खुद हैरान रह जाएंगे, चाहे आपके चेहरे पर ओपन पोर्स के प्रॉब्लम्स हो या फिर आपकी स्किन डल हो गया हो, डल बेजान हो गया हो, जिसकी वजह से पूरी खूबसूरती ख़त्म हो गई हो, इन सबको ठीक करेगा। और अगर आपकी आंखों के नीचे काले घेरे हैं यानी कि डार्क सर्कल के प्रॉब्लम है, उनको भी ठीक करेगा। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी, जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ये मार्केट में आता है, आपको तीस चालीस के अंदर मिल जाएगा। अदरवाइज़ अगर आप बड़ा वाला पैक लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, नहीं तो जो मिट्टी आता है बड़ा बड़ा वाला, जो पॉलिश नहीं हुआ होता है, जो पीसा नहीं हुआ होता है, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। खुद ब्लेंड करके उसको खुद पाउडर बना के उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस, मुल्तानी मिट्टी हम गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि मुल्तानी मिट्टी ठंडी होती है, हमारी स्किन में ठंडक प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन में जो रेडनेस आ जाते हैं, जो रैशेस आ जाते हैं, वो सब गायब हो जाते हैं। सो गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मुल्तानी मिट्टी एक से दो चम्मच ऐड करा हुआ है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ चंदन का पाउडर। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे वो भी छोटा पैकेट ले रही हूँ। आप चाहें तो इसको भी मार्केट से परचेस कर सकते हैं, अदरवाइज़ ऑनलाइन भी मिलेगा। तो आप यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिया हुआ है दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी और एक चम्मच चंदन का पाउडर। तो गाइस, यहाँ पे आपको चंदन का पाउडर इतना ही लेना है, बहुत ज़्यादा आपको चंदन का पाउडर यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जिनकी अगर ड्राई स्किन है तो ये चंदन क्या करता है ना, चंदन का पाउडर बहुत ज़्यादा ड्राई करवा देता है। सो आपको क्या करना है, यहाँ पे दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी में एक चम्मच चंदन का पाउडर ऐड कर लेना है। और चंदन का पाउडर जो होता है हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाने में बहुत ही हेल्पफुल है। हमारी स्किन में जो भी रेडनेस वगैरह आते हैं, जो छोटे छोटे दाने आ जाते हैं, जो पिंपल्स आ जाते हैं, जो पिंपल्स के दाग होते हैं, झाइयाँ होते हैं, पिगमेंटेशन होते हैं, उन सबको ठीक करने के लिए चंदन का पाउडर बेस्ट है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ रोज़ वाटर, गुलाब का जल। तो गाइस, आप देख सकते हैं, अगर आप चाहें तो घर का जो होममेड रोज़ वाटर आता है, कई लोग बना के उसको रखते हैं, यूज़ करते हैं, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि गाइस, यहाँ पे जो भी मैं इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ वो सारे के सारे नेचुरल है और हर स्किन वालों को ये सूट करेगा। ऐसा नहीं है कि किसी के स्किन में रेडनेस आ जाएंगे लगाने के बाद कुछ हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे रोज़ वाटर तब तक मिलाते रहना है जब तक कि ये एक अच्छा सा पेस्ट नहीं बन जाता। तो मैं यहाँ पे धीरे धीरे करके ऐड कर रही हूँ। अगर एक ही बार में मैं बहुत ज़्यादा डाल दूँगी तो ये बिल्कुल रनी कंसिस्टेंसी हो जाएगा, बिल्कुल पतला हो जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल पेस्ट की फॉर्म में चाहिए। तो गाइस, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे धीरे धीरे करके रोज़ वाटर ऐड कर रही हूँ। रोज़ वाटर जो होता है गर्मियों में क्या होता है ना, हमारी स्किन बिल्कुल पसीना पसीना हो जाता है, बिल्कुल ऑयली टाइप हो जाता है, उन सबको रोकता है रोज़ वाटर। हमारे स्किन को फ्रेशनेस देता है, हमारे स्किन को फ्रेश बनाए रखता है रोज़ वाटर। तो ऐसे भी हम क्या कर, हमें क्या करना चाहिए, ऐसे ही रोज़ वाटर को डेली यूज़ में इसको यूज़ करना चाहिए, डेली बेसिस में इसको यूज़ करना चाहिए। अगर किसी पैक पैक में नहीं यूज़ हो पाता तो ऐसे ही आपको टोनर की तरह भी रोज़ वाटर का यूज़ करना चाहिए। सो गाइस, आप देख सकते हैं इसका जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल रनी बन चुका है। तो इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे <clears throat> हमारा जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो भी बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट है, उसका यूज़ तो हम सदियों से करते आए हैं। सो गाइस, आपको यहाँ पे लेना है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। यहाँ पे आपको हाफ या फिर वन चम्मच, उससे ज़्यादा नहीं डालना है, हाफ चम्मच या फिर एक चम्मच आपको यहाँ पे डाल लेना है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि मिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है। और गाइज, मैं जब तक इसको मिक्स करती हूँ तब तक अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो please subscribe to my channel और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि उसे प्रेस करने के बाद मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूँगी आपके पास इमीडिएटली नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और आप ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस का फ़ायदा उठा पाएंगे। तो गाइस, आप देख सकते हैं मैं इन तीनों को अच्छे से, इन तीनों चारों इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पे हमने जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ किया हुआ है वो सारे के सारे नेचुरल है। ये oily skin, acne prone skin, dry skin, हर किसी के स्किन को सूट करेगा, किसी की स्किन में ये हार्म नहीं करेगा। और एक हफ्ता आप इसको लगा के देखिए, एक हफ्ते के बाद आपकी स्किन में एक फेशियल वाला निखार अगर नहीं आया तो फिर आप कमेंट करके बता देना। एक हफ्ते बाद आप देखेंगे आपकी स्किन में जो भी डार्क स्पॉट वगैरह, जो ब्लैक स्पॉट हो जाते हैं वो सब रिमूव हो जाएंगे और आपकी स्किन पहले से ज़्यादा ब्राइट लगेगा और ग्लोइंग लगेगा। सो गाइस, मिक्स हो जाने के बाद हमारा जो पैक है ये बिल्कुल रेडी है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। फेस में आपकी कोई भी मेकअप वगैरह नहीं होना चाहिए। Then आपको इसको धीरे धीरे करके जैसे हम फेस पैक वगैरह लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह आपको लगाना है और लगाकर इसको पंद्रह से बीस मिनट तक छोड़ देना है जब तक कि ये ड्राई नहीं हो जाता। तो आपको क्या करना है, इस पैक को आप अपने फेस में, नेक में, हैंड में, आप जहाँ चाहे अपने फुल बॉडी में भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा सा पैक है और ऑल स्किन टाइप के लिए है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे आपको लगा कर दिखा रही हूँ। आप बेझिझक अपने फेस में, नेक में, आप जहाँ चाहें अपने बॉडी पार्ट में इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई रिएक्शन वगैरह नहीं होगा, ये बिल्कुल नेचुरल पैक है। सो गाइस, आप सबको पता ही है बेसन का इस्तेमाल त्वचा की देखभाल के लिए कई सदियों से किया जाता आ रहा है। त्वचा को ग्लोइंग बनाने से लेकर शरीर के बालों को हटाने तक के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सो गाइस, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इसको लगा रही हूँ और लगाने के बाद आपको क्या करना है, पंद्रह से बीस मिनट तक इसको ऐसे छोड़ छोड़ देना है, लगा के छोड़ देना है। और पंद्रह से बीस मिनट बाद आपको अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश करना है। आपको यहाँ पे कोई भी सोप या फिर फेस वॉश यूज़ नहीं करना है, आपको बिल्कुल नॉर्मल वाटर से इसको वॉश करना है।
और हाँ गाइस, ये जो पैक है इसको आप सात से आठ दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। उससे ज़्यादा रखेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा और इसका रिजल्ट भी उतना अच्छा नहीं आएगा। तो बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा सा पैक है, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। और वन वीक के बाद खुद आप अपने स्किन में जो है विजिबल डिफरेंस देखेंगे, जो डिफरेंस आपको खुद दिखेगा। आपकी स्किन पहले से ज़्यादा ब्राइट और ग्लोइंग लगेगा, आपकी स्किन में जो स्पॉट वगैरह हैं वो सब गायब हो जाएंगे।
ये आपकी स्किन को फ्रेश बनाए रखेगा, आपकी स्किन में जो एक्सेस ऑयल सीक्रेट होता है उन सबको ये रोकेगा। सो I hope guys ये जो वीडियो है ये आप सबको पसंद आया हो और आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर हेल्पफुल हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं फिर मिलती हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।